हेलो डियर स्टूडेंट, मेरा नाम प्रज्वल सिंह है और मैं आपका top ten classes में स्वागत करता हूं। जैसा कि बच्चों हमने पिछले लेक्चर में, प्रीवियस लेक्चर में आपका वेपर प्रेशर और वेपर प्रेशर के लिए जो व्यंजक था वो हम देख चुके थे और उस पर हमने एक न्यूमेरिकल भी कर लिया था। और जो फार्मूला था क्या था बच्चों, एक लिए फिर से वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन। थोड़ा मुस्कुराइए बच्चों, अब आपको फार्मूला पता होगा क्या होता है, P naught minus P S upon P naught, आपेक्षिक अवनमन है ना बच्चों। तो इनिशियली पॉइंट पे आपेक्षिक अवनमन हम लिखते हैं, तो P naught minus P S upon P naught equal to छोटका डब्लू इंटू बड़का एम और अपान बड़ा डब्लू इंटू छोटका एम। ये फार्मूला हमने पढ़ लिया था और इस पर हमने बच्चों न्यूमेरिकल भी कर लिया था। आज हम बात करेंगे आपका कि क्वथनांक क्या होता है। तो बच्चों क्वथनांक क्या होता है आओ सीखें। जैसे कि हमने आपके सामने बच्चों एक यहाँ पर वेसल लिया और यहाँ पे बच्चों हमने आपका द्रव ले लिया और जो द्रव लिया है बच्चों वो आपका वाटर है। वो क्या बच्चों आपका वाटर है, H two O, dihydrogen monoxide. अब बच्चों प्योर अवस्था में कुछ न कुछ इसकी वेपर होगी। अब बच्चों हमने क्या किया, इसको गर्म करना शुरू किया। अब बच्चों जब मैं आपको बता दें, जब हमने इसको गर्म करना शुरू किया तो आपका वेपर बनना शुरू हो जाएगी। तो आपका क्या बनेगा बच्चों, वेपर बनेगा। और जो ये वेपर होगा बच्चों, यह वेपर जब वायुमंडलीय दाब, वायुमंडलीय दाब, जब आपका वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए, मतलब ये जब वाष्प दाब, जब आपका ये बच्चों वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाएगा, तब आपका ये द्रव बच्चों क्या होगा, उबलने लगेगा।
उबलने लगेगा बच्चों तो कहने का मतलब क्वथन करने लगेगा। तो क्या करने लगेगा बच्चों? ये सब क्या बच्चों? क्वथन है। तब आपका ये द्रव क्वथन करने लगा और उस समय जो आपका टेम्परेचर होगा बच्चों वही क्या होगा आपका? क्वथनांक बिंदु होगा। वो बच्चों आपका क्या होगा? क्वथनांक बिंदु होगा। तो कहने का मतलब वह ताप जिस पर द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है और आपका द्रव उबलने लगता है, उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? क्वथनांक बिंदु कहते हैं। तो इस पे लिखेंगे बच्चों क्वथनांक बिंदु वह ताप होता है, वह ताप होता है जिस पर द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय वायुमंडलीय दाब के वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो उसे क्वथनांक बिंदु कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों आपका? क्वथनांक बिंदु कहते हैं। और इस बिंदु पर इस बिंदु पर बच्चों द्रव क्वथन करने लगता है, मतलब उबलने। इस बिंदु पर द्रव क्वथन मतलब उबलने लगता है। तो ये चीजें क्या बच्चों आपको समझ में आई कि क्वथनांक क्या है। और यदि बच्चों और यदि बच्चों आपका हमने ये द्रव लिया, और इस द्रव में बच्चों कोई अवाष्पशील विलेय, इस द्रव में बच्चों हमने क्या किया, कोई अवाष्पशील विलेय घोल दिया। अब जब बच्चों हम आपके यहाँ पर अवाष्पशील विलेय घोल देंगे तो इसकी सतह पर अवाष्पशील के भी कण आ जाएंगे और पहले से ही कुछ वेपर तो होगा ही। अब बच्चों जिसको हीट करेंगे ठीक है बच्चों क्या होगा, गर्म होगा और आपका वेपर बनना स्टार्ट हो जाएगा। और जब इसका जो वेपर प्रेशर है, इसका जो वेपर प्रेशर है वाष्प दाब, इसका जो वेपर प्रेशर है वाष्प दाब जब वायुमंडलीय दाब की, इसका जो वेपर प्रेशर है वाष्प दाब जब आपके वायुमंडलीय दाब के बराबर होगा तब आपका द्रव उबलने लगेगा, क्वथन करने लगेगा। तो अच्छा ये बताइए बच्चों, अब हम इसका वेपर यदि वायुमंडलीय दाब के बराबर करना चाहें तो कहने का मतलब अगर हम इसका सात सौ साठ एम एम एच जी मतलब वन एटी एम करना चाहें बच्चों तो इस द्रव को हमें ज़्यादा गर्म करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, अवाष्पशील कण है। क्या है बच्चों आपके, अवाष्पशील कण है, इनका वेपर नहीं बनेगा। और जब आपकी द्रव की सतह पर अवाष्पशील कण आ गए बच्चों तो आपका जो वेपर कम बनेगा, और जब वेपर कम बनेगा तो वेपर प्रेशर वाष्प दाब को वायुमंडलीय दाब तक ले जाने के लिए हमें ज़्यादा गर्म करना पड़ेगा। अब ज़्यादा गर्म करना पड़ेगा मतलब ज़्यादा गर्म करना पड़ेगा तो मतलब आपके क्वथनांक में बच्चों क्या हो गए, वृद्धि हो गई। जैसे कि अभी तक तो इस जल का क्वथनांक क्या था, सौ डिग्री सेल्सियस था, लेकिन जब आपका हमने यहाँ पर अवाष्पशील विलेय मिला दिया तो आपका जो क्वथनांक बिंदु होगा बच्चों सौ डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो जाएगा। और सौ डिग्री सेल्सियस से आपका क्वथनांक बिंदु ज़्यादा हो गया मतलब आपके क्वथनांक में क्या हो गया, उन्नयन हो गया। तो अब हम देखेंगे बच्चों क्वथनांक में आपका उन्नयन, क्वथनांक में बच्चों क्या है आपका उन्नयन। तो क्वथनांक में उन्नयन क्या है बच्चों, क्वथनांक में उन्नयन जब अवाष्पशील जब अवाष्पशील विलेय को वाष्पशील वाष्पशील द्रव में मिलाते हैं, क्या बच्चों, जब हम आपका अवाष्पशील विलेय को वाष्पशील द्रव में मिलाते हैं तो वाष्प दाब को वाष्प दाब को वायुमंडलीय दाब के वाष्प दाब को बच्चों वायुमंडलीय दाब के बराबर तक ले आने में ले आने में हमें द्रव को ज़्यादा द्रव को बच्चों हम क्या करेंगे, ज़्यादा गर्म करना पड़ता है। द्रव को बच्चों हमें क्या करना पड़ता है, ज़्यादा गर्म करना पड़ता है। अर्थात द्रव के क्वथनांक में द्रव के क्वथनांक में वृद्धि हो जाती है, जिसको जिसको क्वथनांक का उन्नयन कहते हैं। जिसको बच्चों हम क्या कहते हैं, आपका क्वथनांक का उन्नयन कहते हैं। अगर इसके लिए बच्चों हम फार्मूला लिखना चाहें तो क्या होगा, आओ इसके बारे में हम सीखें। जैसे बच्चों हमने आपका एक एक्स एक्सिस बनाया और बच्चों हमने आपका एक वाई एक्सिस बनाया। एक पर बच्चों हम क्या कर रहे हैं, आपका वायुमंडलीय दाब को दर्शा रहे हैं और एक पर बच्चों हम आपके क्वथनांक बिंदु को दर्शा रहे हैं। अच्छा ये बताइए बच्चों, स्टार्टिंग में इसे बच्चों आपका प्रेशर दर्शा रहे हैं दाब, और यहाँ पर हमने क्वथनांक बिंदु आपका टेम्परेचर दर्शाया है, ठीक। अब बच्चों अगर हम वेपर प्रेशर की बात करें जो शुद्ध अवस्था में, जो आपका यदि बात करें आपके द्रव की जो शुद्ध अवस्था में, उसका वेपर ज़्यादा होगा, मतलब विलायक का वेपर ज़्यादा होगा कंपेयर टू विलेय का। अब जैसे जैसे हम टेम्परेचर को बढ़ाएंगे बच्चों, जैसे जैसे टेम्परेचर को बढ़ाएंगे, सर थोड़ी वाला ग्राफ में कट के अब बला उठा कर, ठीक ना। जैसा कि बच्चों हमने यहाँ पर दो एक्सिस बनाया, एक वाई एक्सिस और यहाँ बच्चों क्या आपका एक्स एक्सिस है। एक्स एक्सिस पर हम आपका टेम्परेचर दिखा रहे हैं, वाई एक्सिस हम क्या दिखा रहे हैं बच्चों, आपका प्रेशर दिखा रहे हैं। अब बच्चों यहाँ पर हमने सौ, फिर दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ और यहाँ पर पहुँचे तो आपका क्या बच्चों वन ए टी एम मतलब सात सौ साठ एम एम एच जी आपका वायुमंडलीय दाब हो गया। आपकी वायुमंडलीय दाब कितना है बच्चों, सात सौ साठ एम एम एच जी हो गया। और यहाँ पर आपको हम दिखा रहे हैं बच्चों टेम्परेचर दिखा रहे हैं। तो अगर हम बात करें, यदि हम बच्चों बात करें कि आपका जो विलेय का वेपर होगा, जो आपको बच्चों विलायक का वेपर ज़्यादा होगा शुद्ध अवस्था में, और जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे वैसे वैसे इसका वेपर प्रेशर बढ़ेगा और एक समय आएगा जब ये वन ए टी एम के बच्चों क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। और जब ये वन ए टी एम के बराबर हो जाएगा बच्चों, तो उस समय जो आपका प्रेशर रहेगा वन ए टी एम के बराबर हो गया, और उस समय जो आपका टेम्परेचर रहेगा बच्चों वह आपका रहेगा टी बी और नॉट. वो क्या रहा बच्चों, टीबी not रहा, और उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, क्वथनांक बिंदु कहते हैं। और जब हमने इसमें अवाष्पशील विलेय घोल दिया तब आपका जो वेपर बनेगा बच्चों कम हो गया, क्योंकि द्रव की सतह पर आपका क्या आ गया, अवाष्पशील विलेय के भी कण आ गया। अब जब आप टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो आपका वेपर प्रेशर वन एटीएम तक जाने में ज़्यादा ग्राफ यहाँ पे बच्चों ट्रेवल कर रही है, मतलब आपका हमें ज़्यादा उसे टेम्परेचर देना पड़ेगा। तो अब जो ये आपका आया, ये जो बच्चों आया आपका, अब ये बच्चों अब क्या है, टीबी है। अब हम यहाँ पर ग्राफ से देख सकते हैं, ये बच्चों आपका क्या है, विलायक के लिए है, और ये किसके लिए बच्चों, आपके विलयन के लिए। पहले तो आपका ये रहा टीबी क्वथनांक बिंदु, और बाद में आपका क्या हो गया, टीबी नाट हो गया, सॉरी टीबी हो गया, और यहाँ पर टीबी नाट है। तो ये आपका टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, तो जो टेम्परेचर इंक्रीज हुआ उसे हम क्या करें बच्चों, डेल्टा टीबी कह रहे हैं। तो आपके क्वथनांक में इतने की वृद्धि हो गई, आपके क्वथनांक में इतने की वृद्धि हो गई, कितने की बच्चों, डेल्टा टीबी की। जैसे कि आपके जल का क्वथनांक बिंदु कितना होता है, सौ डिग्री सेल्सियस होता है। अगर उसमें हम आपका कोई अवाष्पशील विलेय डाल दें तब उसको हमें क्वथनांक बिंदु तक ले जाने के लिए सौ डिग्री से सेल्सियस से ज़्यादा गर्म करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब निकला आपका जो क्वथनांक बिंदु हुआ सौ डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो गया। तो यहाँ पर बच्चों देख सकते हैं ग्राफ के माध्यम से, वक्र के माध्यम से कि आपका जो क्वथनांक बिंदु रहा वह बढ़ गया। तो कहने का मतलब जो आपका क्वथनांक में उन्नयन रहा, जो बच्चों आपका क्वथनांक में उन्नयन मतलब आपका डेल्टा टीबी, जो आपका बच्चों डेल्टा टीबी रहा वो क्या रहा बच्चों आपका, ये ज़्यादा है तो T B minus T B naught. तो ये फार्मूला आ गया बच्चों आपका, जो क्वथनांक में उन्नयन रहा बच्चों वो ये फार्मूला लेकर के आपका आया। अच्छा ये बताइए, स्टार्टिंग में हमने आपको बताया था जो क्वथनांक का उन्नयन होता है, जो क्वथनांक का उन्नयन होता है वह निर्भर करता है विलेय के मोलों पर। तो अब यदि बात करें बच्चों यहाँ पर जो आपका डेल्टा टीबी है, डेल्टा टीबी जो डेल्टा टीबी है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा मोलालिटी के। किसके प्रोपोर्शनल होगा बच्चों? देखिए यहाँ पर हमने देख लिया कि क्वथनांक में उन्नयन क्या होता है बच्चों। डेल्टा टीबी इक्वल टू बच्चों क्या होगा, T B minus T B naught. अब हम बात करते हैं बच्चों, आपका यहाँ पर जो टीबी होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा मोलालिटी की, मोललता की। अब बच्चों मोललता किसकी होगी? विलयन की होगी। मोललता हमारी किसकी होगी? विलयन की होगी। मतलब delta T B is directly proportional to molality of the solution. अब बच्चों अगर आपका ये प्रोपोर्शनलिटी अनुक्रमानुपाती का जो साइन है हटेगा तो delta T B equal to क्या आएगा बच्चों, के बी इंटू एम, जहां पर के बी मोलल उन्नयन स्थिरांक होता है। यदि यहां पर हम डिस्कशन करें बच्चों कि आपका यम जो आपकी मोलालिटी है ये क्या है बच्चों, तो आपको पता है मोलालिटी मोललता इक्वल टू विलेय के मोलों की संख्या अपान विलयन का द्रव्यमान डब्ल्यू के जी, ये होता है बच्चों। अगर हम इसे मोल को हम लिखना चाहे तो क्या लिख सकते हैं, एन बराबर क्या होता है बच्चों, भार अपान मोलर द्रव्यमान। और तो एन बराबर बच्चों ये लिखेंगे तो आपका क्या होगा, भार अपान मोलर द्रव्यमान इंटू डब्ल्यू के जी। अगर इसको बच्चों आप ग्राम में बदलना चाहेंगे तो M equal to W into thousand upon M into W G M. बच्चों आपका ये आ गया। अब इसी को इसी वैल्यू को हमने उठा करके यहाँ पर रखेंगे तो क्या आएगा बच्चों, delta T B equal to K B का मान क्या रखा बच्चों, डब्ल्यू के बी का मान बच्चों आप रखेंगे तो one thousand into K B into W upon M into W G M. तो इसके लिए ट्रिक क्या है, अगर इसके लिए ट्रिक की बात करें बच्चों तो ट्रिक होता है कऊ अपान मऊ, और यहाँ पे बच्चों क्या है one thousand, one thousand कऊ अपान मऊ equal to delta T B. कऊ से क्या होगा बच्चों one thousand into K B into W upon मऊ से एम इंटू डब्ल्यू। तो ये ट्रिक है बच्चों, इस ट्रिक से आप याद रख सकते हैं। तो ये चीज़ें रही आपके सामने। ये क्या है बच्चों, आपका क्वथनांक में उन्नयन रहा और आपका क्वथनांक क्या होता है। यहाँ पर बच्चों हमने इसका डिस्कशन कर लिया है और इस पर हम आपका एक सवाल करते हैं, एक न्यूमेरिकल करते हैं और इसके बाद आपका जो लेक्चर है, आपका जो वीडियो लेक्चर है उसको हम एंड करेंगे। तो ठीक है बच्चों, आओ हम आपका न्यूमेरिकल स्टार्ट करें। बच्चों यहाँ पर हम आपका क्वथनांक में उन्नयन पर एक न्यूमेरिकल देखेंगे और वह न्यूमेरिकल है क्या, आओ उसको हम देखें। यदि अट्ठारह ग्राम ग्लूकोज, मतलब बच्चों आपको ग्लूकोज की मात्रा कितना दे दिया अट्ठारह ग्राम को एक केजी जल में घोला गया है, तो किस ताप पर द्रव उबलेगा, किस ताप पर द्रव उबलेगा, मतलब आपको बॉइलिंग पॉइंट की बात कर लिया और आगे क्या दिया है, यदि दाब कितना हो बच्चों इतना हो। तो यहाँ पर आपको क्या क्या दिया है ये सबसे पहले आप देखिए। को डब्लू दे दिया बच्चों, कितना दे दिया आपको अठारह ग्राम दे दिया, ये आपका क्या है डब्लू, और एक केजी जल में घोला गया है तो जो कैपिटल डब्लू है बच्चों कितना आपका वन केजी है, और आपका केबी की वैल्यू दे दिया जीरो पॉइंट फाइव टू दे दिया, और आपसे ताप पूछ रखा है बच्चों, वह टेम्परेचर आपको बताना है। तो वह टेम्परेचर हम कैसे बताएंगे, तो आओ उसको सीखें। और डेल्टा टीबी यहाँ से बच्चों हम निकाल सकते हैं। आप फार्मूला क्या जानते हैं बच्चों, सूत्र आपको पता है कि delta T B equal to one thousand one thousand कऊ K B into W upon Mau M into W. ये आपकी ट्रिक है बच्चों।
अब यहाँ पर देखिए ये आपको किसमें होगा, ग्राम में रहेगा। तो जो delta T B one thousand आ गया बच्चों, तो के बी का मान क्या था जीरो दशमलव पाँच दो, तो लिखिए इसे जीरो दशमलव पाँच दो इंटू। अब बच्चों डब्लू अपानियम विलेय का भार और मोलर द्रव्यमान क्या होता है बच्चों, मोल होता है। और यहाँ पर आपको जो ग्लूकोज दे दिया कितना दिया बच्चों, अट्ठारह ग्राम है। तो ग्लूकोज की मोल निकाल मोल निकालेंगे सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स का कैसे निकालेंगे बच्चों, तो ग्लूकोज का भार चाहिए और उसका मोलर द्रव्यमान चाहिए। तो ग्लूकोज का भार आपको पता है बच्चों कितना है, अट्ठारह ग्राम है, तो यहाँ बच्चों आपका अट्ठारह हो गया। और मोलर द्रव्यमान ग्लूकोज का क्या होगा, C six H twelve O six, तो छः गुणे बारह प्लस बारह गुणे एक प्लस छः गुणे सोलह, तो बारह छंग बहत्तर प्लस बारह करना बारह प्लस छताग छत्तीस के छः हाथ में तीन और छः करना छः तीन नौ छियानवे। तो बच्चों से जोड़िए छः दो आठ दो दस के जीरो हाथ में एक, नौ एक दस एक ग्यारह और छः अट्ठारह, मतलब एक सौ अस्सी आ गया। इसका मोलर द्रव्यमान एक सौ अस्सी है बच्चों, तो अठारह से अठारह कैंसिल, तो कितना आ गया वन बाई टेन आ गया, मतलब मोल जीरो पॉइंट वन आ गया। मतलब जो आपके ग्लूकोज का मोल आया जीरो पॉइंट वन आ गया बच्चों। तो यहाँ पर देखिए मोल कहाँ पर है, ये है आपका मोल के बारे में बता दिया बच्चों, ये आपको पता हो गया। तो यहाँ पर हम डायरेक्टली आपका रख दे रहे हैं कितना, जीरो पॉइंट वन। और बताइए बच्चों कि यहाँ पर आप देखें तो आपका जो विलेय, आपका जो जल है वो कितना है बच्चों, वन के जी है। अगर आप वन थाउजेंड को यहाँ पर ले आएंगे, इसके अपान करेंगे तो आपका केजी मिल जाएगा। और यदि मतलब तो ये चीज़ आपका क्या रहा, केजी में रहा, या तो आप इसी केजी में बदल लीजिए तो आपका डब्लू जो जीएम है बच्चों, तो यदि हम इसको केजी में बदलेंगे तो कितना आएगा, वन थाउजेंड आया। वन थाउजेंड से वन थाउजेंड कैंसिल हो गया बच्चों, तो जो आंसर आया हमारा zero point zero five two आया। इतना हमें टेम्परेचर की रिक्वायर्ड है, इतना हमारा टेम्परेचर बढ़ा हुआ है। यदि बच्चों यहाँ पर क्या लिया, जल लिया है, तो जल का आपको पता है जो टेम्परेचर होता है जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। और यही अब जो वृद्धि हुई है डेल्टा टी बी, जो डेल्टा टी बी कितना बच्चों जीरो पॉइंट फाइव टू है, zero point zero five two. यदि आप जोड़ेंगे तो hundred point zero five two degree Celsius ये बच्चों आया। अगर इसे हम कैल्विन में चेंज करना चाहें तो आप इसे कैल्विन में भी आसानी से चेंज कर सकते हैं। आप दो सौ तिहत्तर जोड़ दीजिए इसमें और आपका वह बच्चों कैल्विन में चेंज हो जाएगा। तो ये न्यूमेरिकल आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आप इसे एक बार घर पर रिवाइज कीजिएगा। और यदि आपको बच्चों डाउट आए तो कमेंट बॉक्स में डाउट जरूर छोड़िएगा, क्योंकि आप जब बोलेंगे नहीं तो हम दिल खोलेंगे कैसे सवालों पे। तो ठीक है बच्चों, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे आप लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और आप जो डाउट्स आपके बचे हो उसे आप कमेंट बॉक्स में छोड़िएगा। तब तक के लिए बच्चों, जय हिंद, जय भारत।